Good morning all of you. Today we will continue our chapter thirteen for class ninth N C E R T science. तो स्टूडेंट्स, आज हम अपना चैप्टर थर्टीन कंटिन्यू करेंगे जो हमारे class ninth science N C E R T का चैप्टर है और chapter name is that why do we fall ill, हम बीमार क्यों होते हैं। तो in the previous video we learn about the what is the health, health के बारे में पढ़ते हैं, what is the health of hygiene systems. तो today our topic is that disease, what is the disease. Okay, so what is disease? Disease मतलब कोई पर्टिकुलर बीमारी का हमारे शरीर में होना। It is a state, ये एक ऐसी स्टेट है, it is a state when the body is not functioning properly. ये एक ऐसी स्टेट है जहां पर हमारी बॉडी के प्रॉपर फंक्शन वर्क नहीं करते हैं due to one or more reason. उसके कुछ एक या एक से अधिक रीजन हो सकते हैं। मतलब हमारी बॉडी की एक ऐसी स्टेट जहां पर हमारी बॉडी के फंक्शन प्रॉपरली वर्क नहीं करते हैं, तो वहां पर हमें अपनी बॉडी के अंदर कुछ डिसीज फील होती है, लाइक स्नीजिंग हो गया, कफिंग हो गया, कोल्ड हो गया, या मैनी और भी पर्टिकुलर डिसीज हो सकती हैं। So health health is a influenced health is influenced by the many factors. हमारी health को इन्फ्लुएंस कर सकते हैं बहुत सारे factors like community and the personal hygiene. तो हमें क्या करना चाहिए, या तो हमारी कम्युनिटी से हमें कोई प्रॉब्लम हो सकती है, कोई डिसीज हो सकती है, या फिर हमारी पर्सनल हाइजीन। अगर हम अपनी बॉडी को, पर्सनल बॉडी को क्लीन नहीं रखेंगे, उसको मेंटेन नहीं रखेंगे, या अपनी कम्युनिटी, अपनी सोसाइटी, अपने इन्वायरमेंट को क्लीन नहीं रखेंगे, तो उसके कारण भी बहुत सारे डिसीज हो सकते हैं। That is the main कारण, that is the main causes of the disease, communication disease और पर्सनल डिसीज ऑल्सो। तो हमें we should to clean our environment, our social environment also. देखिए नरेंद्र मोदी जी जो हमारे पी एम हैं, उन्होंने बहुत बहुत एक बिग लेवल पर, बहुत बड़े लेवल पर स्वच्छ भारत अभियान चला रखा है और उसका मेन कारण यही है। तो हमारा कंट्री तो साफ लगेगा ही, पूरा इंडिया तो साफ लगे लगेगा ही, उसके साथ में क्या होगा, उसके साथ साथ में हम बहुत सारी कम्युनिकेशन डिसीज, बहुत सारी सोशल जो डिसीज हैं जो गंदगी से हमें होती हैं, वो उससे भी हम सेफ रहेंगे। आपको पता है स्टूडेंट्स, हमारे इन्वायरमेंट में बहुत सारे मच्छर मक्खी होते हैं, वो बहुत सारी गंदी जो डर्टी प्लेस होते हैं वहां पर बैठते हैं, वहां से कुछ माइक्रो ऑर्गेनिज्म अपने आप में स्टक कर लेते हैं और जब वो हमारी बॉडी पर बैठते हैं तो उनको माइक्रो ऑर्गेनिज्म को रिमूव कर देते हैं, उस कारण हमें बहुत सारे फंगल इन्फेक्शन भी हो जाते हैं। तो we should aware, we should clean our environment and clean also our personal body, take proper bathing, proper brushing और नेल वगैरह कट होने चाहिए। हमारे हमें अपनी पर्सनल बॉडी को बिल्कुल क्लियर और साफ रखना चाहिए। एज we know that, जैसा कि हम जानते हैं, we live in a society, हम एक सोसाइटी में रहते हैं। So our social environment also plays a key role like हमारा जो सोशल इन्वायरमेंट है वो एक इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करता है। ऐसा नहीं कि हम केवल अपने घर को, अपने हाउस को, अपने होम्स को क्लीन रखें, साथ साथ हमें क्या करना है, हमारे जो बाहर का जो सराउंडिंग्स एरिया है उसको भी क्लीन रखना है। तो उसके लिए क्या करना है, we should keep our house clean, house तो क्लीन करेंगे ही। प्रॉपर सीवेज डिस्पोजल सिस्टम, देखिए सीवेज का एक प्रॉपर डिस्पोजल सिस्टम होना चाहिए। कैनाल वगैरह में वाटर, डर्टी वाटर गिरता है तो उसके लिए क्या एक प्रॉपर सिस्टम होना चाहिए, यानी गंदा पानी कहीं भी जमा ना हो पाए। नो स्ट्रेट वाटर, देखिए खड़ा पानी कहीं भी जमा हुआ पानी नहीं होना चाहिए। नो ओपन ड्रेन्स, और ओपन ड्रेन्स नहीं हो चाहिए। नाले नालियां जो खुली होती हैं डर्टी वाटर की वो ओपन नहीं होनी चाहिए, उसके कारण भी बहुत सारी डिसीज हो सकती हैं। Okay, similarly personal hygiene is important. Personal hygiene, personal मतलब हमारी खुद की बॉडी की जो हाइजीन है वो हमें करनी चाहिए, सफाई करनी चाहिए। Like one should take bath regularly, सबसे पहले हमें डेली नहाना चाहिए, कम से कम गर्मियों में टू और थ्री टाइम्स हमको क्या करना चाहिए, बाथ करना चाहिए, बाथिंग लेना चाहिए, क्योंकि उसमें गर्मियों में क्या होता है, बहुत अधिक स्वेट, हमारी बॉडी से बहुत अधिक स्वेट बाहर निकलता है, तो स्वेट के साथ में क्या होता है, कुछ फंगल इन्फेक्शंस हो जाते हैं, कुछ माइक्रो ऑर्गेनिज्म हमारी बॉडी में पनप जाते हैं, जिनको अगर हम बात नहीं करेंगे तो उसके कारण हमें कुछ इन्फेक्शन और फंगल डिसीज हो सकती है, like allergy. Okay, we one should wear clean clothes, नहाने के बाद हमें साफ सुथरे और धुले हुए कपड़े पहनने चाहिए। टेक बाथ रेगुलरली और टेक ब्रश टू और three times daily we have to do brush, brush भी करना होगा। Next, drink clean water. देखिए वाटर वाटर बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। वाटर से आप जानते हो मलेरिया, मलेरिया जो डिसीज होती है वो क्या होता है, मलेरिया का जो मच्छर होते हैं मॉस्किटो, वो जो हमारा क्लीन वाटर होता है उसी के अंदर पनपते हैं। तो वाटर को हमेशा क्या कवर करके रखना चाहिए और हमेशा क्लीन वाटर ही पीना चाहिए। Eat adequate nutritious food, yes हमें न्यूट्रिशियस फूड लेने चाहिए। न्यूट्रिशियस फूड जिसके अंदर मैंने बताया था आपको बैलेंस डाइट, बैलेंस डाइट लेना चाहिए, क्योंकि बैलेंस डाइट क्या होता है, बैलेंस डाइट में होता है कि सभी न्यूट्रिएंट एक प्रॉपर वे में होते हैं। हमें अपनी डाइट के अंदर सभी न्यूट्रिशंस को को शामिल करना चाहिए। One should maintain social harmony and equality. और हमें हमारे जो आसपास के जो नेबर्स हैं, हमारे जो रिलेटिव्स हैं, उनके साथ एक अच्छा व्यवहार करना चाहिए। एक हमारा सोशल व्यवहार बहुत ही अच्छा होना चाहिए, गुड मैनर में होना चाहिए, ताकि हमारा मन खुश रहे। अगर हमारा मन खुश होगा तो हमारी health भी प्रॉपर होगी। Okay, source of disease like, अब देखते हैं source of disease क्या है। सोर्स मतलब जो डिसीज हो रही है वो हमें कहाँ से होती हैं, देख लेते हैं source of disease क्या होती है। देखिए, source of disease, there are the different source of disease out of which the main factors are. कुछ source of disease क्या होती हैं, कहाँ से होती हैं, जो डिसीज हमें हो रहे हैं उसके दो मेन सोर्सेज हैं। पहला है इंट्रिंसिक फैक्टर्स और दूसरे हैं extrinsic factors. Intrinsic factors, intrinsic factors जो होते हैं वो होते हैं इंटरनल फैक्टर, जो वो फैक्टर्स हमारी बॉडी के अंदर ही होते हैं। और एक होते हैं एक्सट्रेनिक फैक्टर। जो एक्सट्रेनिक फैक्टर्स होते हैं वो हमें लगते हैं बाहर से, इन्वायरमेंट से, हमारी सराउंडिंग से। तो जो अब देखिए जो एक्सट्रेनिक फैक्टर्स हैं, बाहर के जो factor, extrinsic factor, like first pictures में आप देख रहे हो स्नीजिंग, स्नीजिंग है, कफिंग है, कोल्ड है, वो सारे के सारे एक्सट्रेनिक मतलब एक्सटर्नल फैक्टर्स होंगे। सारे के सारे क्या होंगे, एक्सटर्नल फैक्टर्स होंगे। एक्सटर्निक फैक्टर एक्सटर्नल फैक्टर होंगे, लाइक स्नीजिंग, कोल्ड, क्योंकि उसमें क्या होता है, हमारे सामने वाला कोई पर्सन है, अगर उसने स्नीजिंग कर दिया तो उसके कुछ ड्रॉपलेट्स हमारे फेस पर गिर जाते हैं, जिसके कारण हमें क्या होता है, हमें भी स्नीजिंग होना स्टार्ट हो जाता है, क्योंकि वायरल, उसके जो वायरस हैं वो हमारे फेस के अंदर आते हैं, स्टक कर जाते हैं और हमें भी फंगल इन्फेक्शन मतलब कि इन्फेक्शंस डिसीज, ये कम्युनिकेशन डिसीज होनी स्टार्ट हो जाती हैं। दूसरे होते हैं इंट्रिंसिक फैक्टर। जो इंट्रिंसिक फैक्टर होते हैं वो होते हैं इंटरनल फैक्टर, जैसे कि आप इस पिक्चर्स में देख रहे हो। यस, ये क्या है, ये नेक है, नेक का जो ये रीजन है, थ्रोट रीजन, वो क्या होता है, स्वेलो हो गया, स्वेलो होकर क्या निकल गया, आउटसाइड को निकल गया है, that is the goitre. Yes, आपने बिल्कुल सही सोचा, ये है गोइटर। तो जो गोइटर जो डिसीज है वो हमारी क्या है, इंटरनल डिसीज है। ये क्या हो गया, इंटरनल फैक्टर हो गया, क्योंकि इंटरनल डिसीज है, वो कोई बाहर से कम्युनिकेशन डिसीज नहीं हुई। इसका रीजन होता है जैसे कि हमारी नेक है, नेक के अंदर क्या थायराइड ग्लैंड्स होती है, तो थायराइड थायराइड जो हार्मोन्स है, थायरोक्सिन हार्मोन्स का सही से प्रोड्यूस नहीं होना, कम या अधिक होने के कारण जो थायरोक्सिक ग्लैंड है वो हमारे स्वेलो हो जाती है और बाहर की तरफ को रिट्यूट हो जाती है, that is called the goitre. तो गोइटर क्या हो गया, हमारी इंटरनल डिसीज है, ये कोई बाहर से डिसीज हमें नहीं लगी, हम कह सकते हैं that is the internal disease. Okay students, मतलब एक हो गए इंट्रिंसिक फैक्टर्स और एक हो गए एक्सटर्निक फैक्टर्स। इंट्रिंसिक फैक्टर्स क्या होंगे? They are the factors that are within the human body. ये इंट्रिंसिक फैक्टर्स जो होते हैं ये हमारी ह्यूमन्स बॉडी के अंदर ही होते हैं इंट्रिंसिक फैक्टर्स, ठीक है। जैसे देखिए आज ये गोइटर हो गया हमारे, ये गोइटर, इसके अंदर क्या होता है, गोइटर के अंदर हो गए, जैसे हमने बताया था अभी थायराइड ग्लैंड का स्वेलो हो जाना और बाहर की आउटसाइड को रिट्यूट हो जाना। इसके अंदर का रीजन ये होता है कि जो थायराइड ग्लैंड होती है वो थायराइड ग्लैंड के अंदर थायराइड ग्लैंड को एक थायरॉक्सिन जो हार्मोन्स होता है, हार्मोन्स प्रोड्यूस होता है, तो थायरॉक्सिन हार्मोन्स का सही से प्रोड्यूस ना होना, कम या अधिक होने के कारण जो थायराइड जो ग्लैंड्स होती है वो इफेक्टेड होता है, हो जाती है, और जिसके कारण ही हमारी नेक में बाहर की तरफ को दिखाई देता है। इस डिसीज को बोलते हैं गोइटर डिसीज। तो ये हमारी क्या है, इंटरनल डिसीज है। ऐसे ही जैसे किसी के जो नी होते हैं, जो घुटने होते हैं, उनको ऑर्थराइटिस की प्रॉब्लम होती है, तो ऑर्थराइटिस की प्रॉब्लम्स यानी जोड़ों का दर्द जो होता है वो हमारी इंटरनल डिसीज है, वो डिसीज बाहर से नहीं लगी। इसका कारण होता है हमारी बैलेंस डाइट में न्यूट्रिशियस फूड का ना होना, कैल्शियम की कमी होना, तो बहुत सारे इस तरह के इंटरनल फैक्टर्स हैं, ये कोई भी एक्सटर्नल डिसीज नहीं हो सकती है। Okay, this disease are caused by the internal factor. ये डिसीज होती है हमारे इंटरनल फैक्टर के कारण, ये कोई एक्सटर्नल फैक्टर्स नहीं होता है। इसी के साथ therefore they are also called the organic disease. इनको ऑर्गेनिक डिसीज भी कहते हैं क्योंकि हमारी बॉडी के अंदर से ही हुई हैं। And can occur due to any the following reason. उसके कुछ रीजन हो सकते हैं। Manufacturing of the any body part, हमारी किसी बॉडी के मतलब हम मैंने कहा था हमारी बॉडी के अंदर बहुत सारे ग्लैंड होते हैं जो हार्मोन हार्मोन का प्रोड्यूस करते हैं, उन हार्मोन्स का सही से प्रोड्यूस ना होना तो वो हमारी एक बॉडी के पार्ट में हो सकता है, जिसके कारण हमें ये डिसीज लग सकती हैं। Next is the genetic disorder. Genetic disorder देखिए, जैसे जेनेटिक मतलब आ, कुछ जीन्स का अपने पेरेंट्स से संतान के, मतलब अपने पेरेंट्स के द्वारा अपने बच्चों के अंदर आना। जैसे किसी की आईज, मैंने अभी पढ़ेंगे हेरिडिटी एंड इवैल्यूएशन में, आ, किसी की आंखें ब्लू होती हैं, मतलब आ, कह सकते हैं जैसे वाइट थोड़ी आंखें होती हैं, ब्राउन होती हैं, तो उनके कहीं ना कहीं उनके बच्चों के अंदर भी वो डिसऑर्डर देखने को मिलता है। ऐसे ही जेनेटिक डिसऑर्डर मतलब अगर गोइटर की प्रॉब्लम्स किसी पेरेंट्स के अंदर है तो कहीं ना कहीं वो संतान में भी जा सकती है, वो होता है जेनेटिक डिसऑर्डर। और जो हार्मोनल इनबैलेंस, हार्मोनल जैसे मैंने बताया था किसी भी हार्मोन्स का सही से प्रोड्यूस ना होना, उसके कारण भी इंटरनल डिसीज हो सकती है। Manufacturing of immune system, yes immune system, आपका इम्यून सिस्टम जो इम्यून बूस्टर है वो उस पर भी डिपेंड करता है कि वो आने वाले जो वायरल हैं, जो इन्फेक्शंस हैं, जो वायरस है, वो उससे कितनी फाइटिंग कर सकता है। अगर आप, आपका इम्यून सिस्टम, इम्यून सिस्टम मतलब रोग प्रतिरोधक क्षमता, अगर वो स्ट्रांग होती है तो जो फंगल इन्फेक्शंस होते हैं वो उनसे फाइट कर सकती है। और अगर हमारा इम्यून सिस्टम वीक है तो हमें कोई भी डिसीज आसानी से लग सकती है। तो we have to strong our immune system, और उसके लिए हमें प्रॉपर बैलेंस डाइट लेनी पड़ेगी, प्रॉपर एक्सरसाइज करनी पड़ेगी। बहुत सारे ऐसे वर्क हैं, सुबह की मॉर्निंग की वॉक लीजिए आप, और बहुत सारा पानी पीजिए, लगभग एट टू टेन ग्लास पानी रोज पीजिए, तो उससे हमारा इम्यून सिस्टम क्या होगा, बढ़ेगा, मतलब प्रॉपर स्ट्रांग हो जाएगा। तो इस तरह की जो डिसीज थी हमने पढ़ ली कि एक्सटर्नल डिसीज क्या होती है, इंटरनल डिसीज क्या होती हैं, किस कारण से ये होती हैं। ओके स्टूडेंट्स, तो एक्सटर्नल डिसीज में तो हमने पढ़ा था, आप बताया था आपको, कोल्ड हो गया, कफ हो गया, स्नीजिंग हो गया, बार बार स्नीजिंग होना किसी को तो वो उसके इंटरनल इन्फेक्शंस होता है। जैसे अगर हम किसी पर्सन्स को, मैं किसी पर्सन्स को जानती हूँ तो उनको क्या सुबह सुबह जब वो उठते हैं तो उनको लगातार स्नीजिंग होती रहती है। स्नीजिंग क्यों होता है? क्योंकि वो उनका इंटरनल इन्फेक्शंस है। ऐसा नहीं है कि सर्दी है तो ही स्नीजिंग होंगी, उनको गर्मियों में भी स्नीजिंग होने लगती है। तो ये हमारे कुछ अंदर के जो हमारे वायरस हैं या हमारा जो इम्यून सिस्टम है वो आ, फाइट नहीं कर पाता है वो बैक्टीरियाज के साथ में, तो हमारा इम्यून सिस्टम वीक होने के कारण भी हमें इस तरह की इन्फेक्शंस डिसीज हो सकती हैं। Okay students, got it? Yes. So students, इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे हम अपने नए टॉपिक के साथ। तब तक आप वीडियोस देखिए। Thank you for watching the video.